क्या आपने भी दी है सीईटी की परीक्षा और क्या आपके भी बनते हैं 40 से ऊपर नंबर? तो अवश्य देखिए इस वीडियो को, आपके काम की बातें रहेंगी। सभी को राम राम नमस्ते, सभी का मोस्ट वेलकम, हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन आपके अपने परिवार Class Hub YouTube channel में। सीईटी क्या है? यह एक कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट अथवा सामान्य पात्रता परीक्षा है ना। एच टेट और सी टेट क्या हैं? अध्यापक भर्ती के लिए वे भी पात्रता परीक्षाएं हैं, भर्ती परीक्षा नहीं, अथवा उन परीक्षाओं के द्वारा केवल इस योग्यता की जांच की जाती है कि आप अध्यापक भर्ती का फॉर्म भरने के योग्य हैं या नहीं। क्या एच टेट और सी टेट परीक्षा की कट ऑफ उनके ऊपर एच टेट और सी टेट पर बनती है क्या? नहीं ना, क्योंकि उनके लिए 60% का एक क्राइटेरिया निर्धारित कर दिया गया है। चाहे आप एच टेट दो या सी टेट की जनरल कैटेगरी को 60% नंबर लेना आवश्यक होगा तो ही आप स्क्रीनिंग के पेपर में बैठ पाएंगे अथवा भर्ती परीक्षा का, अध्यापक भर्ती परीक्षा का फॉर्म भरने के योग्य हो जाएंगे। तो उसके ऊपर कट ऑफ तो नहीं बनती ना। जब उसके ऊपर ही कट ऑफ नहीं बनती तो फिर सीईटी के ऊपर कट ऑफ क्यों बनाई जा रही है? उन्हीं परीक्षाओं की तर्ज पर तो सीईटी की परीक्षा लाई गई है ना। और यदि इस परीक्षा से भर्तियों का फॉर्म भरने से पहले कट ऑफ बनानी ही थी तो फिर सेकंड पेपर का क्या औचित्य रह जाता है? यदि आप भी इस समस्या का सामना कर रहे हैं तो जानिए आपको क्या करना होगा। आपको जो ये एप्लीकेशन या ज्ञापन स्क्रीन के ऊपर दिख पा रहा है, देखिएगा ज्ञापन में क्या है, मैं बताता हूं आपको, पढ़िए इसको। सेवा में माननीय मुख्यमंत्री महोदय, हरियाणा सरकार CET common eligibility test qualifying nature करवाने हेतु हरियाणा की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों की तरफ से सरकार से अनुरोध है कि सीईटी परीक्षा को केवल पात्रता परीक्षा बनाया जाए। जनरल श्रेणी में जो सरकार ने 50% और आरक्षित श्रेणी में 40% की कंडीशन जो लगा रखी है, तो उसी के आधार पर विद्यार्थियों को सेकंड पेपर में बैठने का मौका दिया जाए और इसे एच टेट और सी टेट की तरह ही लागू किया जाए। तो ये इसमें लिखा गया है, अभ्यर्थी को नीचे यहाँ पे साइन करने होंगे। इस एप्लीकेशन को आपको नीचे दिए गए वीडियो के उस लिंक से आपको DOWNLOAD करके उसका प्रिंट निकलवा कर यहाँ पे सिग्नेचर करके अपने आसपास के एरियाज, अपने आसपास के क्षेत्र के जो भी एमएलएज हैं उनको ये ज्ञापन, उनको ये एप्लीकेशन आज ही अभी अवश्य सौंपिएगा और आपकी समस्या अवश्य ही हल होगी। और यदि ये काम आप एकजुटता से करेंगे तो निश्चित तौर पर सीईटी क्वालिफाई नेचर लागू हो जाएगा। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.